क्या पानी पीना है खतरनाक? क्या पानी पीने से शरीर में हो सकती है बीमारी? क्या है टाइप टू डायबिटीज? जानेंगे इन सभी चीज़ों के बारे में। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, मैं हूं आपके साथ जूही सिंह। आपने अक्सर अपने बड़ों से ये कहते ज़रूर सुना होगा कि खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए। आप सुन लेते हैं, मानना या ना मानना आपके ऊपर डिपेंड करता है। बड़ों का काम था बताना और आपका सुनना। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि ऐसा क्यों कहते हैं कि खाना खाने के दौरान या तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए। ये संभव है कि आपने पेट की आग, भूख की आग बुझ जाती है ऐसा कहते लोगों से सुना होगा। इस पर बिना किसी टिप्पणी किए आपको एक नई रिसर्च के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसमें इस सवाल का जवाब दिया गया है कि आखिर क्यों खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए। साउथ अमेरिका के कुछ साइंटिस्ट ने हाल ही में 35 लोगों पर रिसर्च करके इस बात को साबित किया है कि खाना खाने के तुरंत बाद पानी पीने से खून में शुगर लेवल बढ़ जाता है। यह मात्रा तब और ज़्यादा बढ़ जाती है जब खाने के साथ हम पानी पीते हैं। जिन लोगों पर रिसर्च किया गया उन्हें खाने के लिए डोनट दे दिया गया। अब ये डोनट मीठा भी हो सकता है और फीका भी हो सकता है। जिन लोगों ने ये खाया उनसे खाने के पहले, खाने के दौरान और खाने के बाद पानी पीने के लिए कहा गया। अब जिन लोगों ने डोनट खाने के दौरान पानी पिया उनके खून में शुगर लेवल सबसे ज़्यादा पाया गया। खाने से पहले पानी पीने वालों के खून में शुगर लेवल की मात्रा सबसे कम रही। तो ज़्यादा पानी पीने से आपकी बॉडी में खाने से जो ग्लूकोज ऑब्जर्व की क्षमता होती है उसको बढ़ा देता है। वैज्ञानिक मानते हैं कि डोनट वाली ये बात खाने के बाकी चीज़ों पर भी लागू होती है। अब जो नोट करने लायक कुछ बातें हैं आप वो भी जान लीजिए। खाने के साथ पानी पीने से शरीर में ज़्यादा शुगर जाती है। खाने के बाद पानी पीने से बॉडी में कुछ कम शुगर जाती है। खाने के पहले पानी पीने से शरीर में शुगर की मात्रा सबसे कम जाती है। तो अब अगर आप शुगर के मरीज हैं या नहीं बनना चाहते हैं तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि खाने के पहले पानी पी लें। खाना खाने के दौरान और खाने के एकदम बाद से बिल्कुल भी पानी ना पिएं। शुगर से क्या समस्या होती है अब ये भी जान लीजिए। शुगर यानी ग्लूकोज हमारे शरीर के सेल इंसुलिन नाम की एक एंजाइम की हेल्प से शुगर को जलाते हैं, जिससे एनर्जी बनती है शरीर में। अब ये सवाल भी आ सकता है आपके मन में कि ज़्यादा शुगर से क्या प्रॉब्लम होती है। तो आपको बता दें कि जब खून में शुगर बढ़ती है तो उससे नॉर्मल लेवल पर लाने के लिए पैंक्रियाज ज़्यादा इंसुलिन बनाने लगते हैं। एक मेडिकल जर्नल में छपी रिपोर्ट में बताया गया है कि ज़्यादा इंसुलिन बनना भी शरीर के लिए Harmful है, क्योंकि इससे टाइप टू डायबिटीज़ का खतरा रहता है। अब ये टाइप टू डायबिटीज़ कौन सी बला है? जिन लोगों को टाइप टू डायबिटीज़ होती है उनमें इंसुलिन तो बनता है लेकिन उनकी कोशिकाएं इसका इस्तेमाल नहीं कर पाती हैं।
डॉक्टर इसे इंसुलिन रेसिस्टेंस कहते हैं। शरीर में तो ग्लूकोज की मात्रा को सामान्य करने के लिए और अधिक इंसुलिन बनाता है। शरीर पहले तो ग्लूकोज की मात्रा को सामान्य करने के लिए और अधिक इंसुलिन बनाता है और कुछ समय बाद यह बनना कम हो जाता है और शुगर आपके खून में मिलना शुरू हो जाता है। कुछ और भी चीज़ें हैं जो टाइप टू डायबिटीज़ के फैलने का कारण बनती है, जिस पर किसी का कोई जोर नहीं होता। जैसे कि अगर उम्र 45 साल या इससे अधिक है, यदि खून के रिश्ते में किसी को शुगर है तो जेनेटिक तौर पर भी ये आपको हो सकती है। अगर आप कम एक्सरसाइज करते हैं या बिल्कुल भी नहीं करते हैं, स्मोकिंग करते हैं, स्ट्रेस लेते हैं या आपकी लाइफस्टाइल कुछ अलग है तो भी आप इसके लिए जिम्मेदार हो सकते हैं। अब कैसे पता लगाएं कि आपको टाइप टू डायबिटीज़ है? क्योंकि इस बीमारी के जो लक्षण होते हैं वो सिम्टम्स काफ़ी हल्के होते हैं, कई बार इन पर ध्यान भी नहीं जाता। लेकिन टाइप टू डायबिटीज़ के जो कुछ कॉमन लक्षण हैं वो हम आपको बता देते हैं, जिन पर ध्यान दिया जा सकता है। जैसे बहुत प्यास लगना, धुंधला विजन, चिड़चिड़ापन, थकान महसूस होना, बार बार इन्फेक्शन होना, घाव ठीक ना होना। अब इस बीमारी को कैसे रोक सकते हैं? तो डॉक्टर और दवाएं हर बीमारी का इलाज नहीं है। कुछ चीज़ें आपको भी अपने लिए करनी होती है। अपनी लाइफस्टाइल को थोड़ा सा चेंज करें, आपको यह हेल्दी बना सकता है। अब यहाँ से पहला काम आप ये कर सकते हैं कि अपना वज़न कम करें, क्योंकि अगर आप ओवरवेटेड हैं तो आपको अपने वज़न में 10% तक की गिरावट टाइप टू डायबिटीज़ से 50% तक बचा सकती है। रोज़ाना कम से कम 30 मिनट तक पैदल वॉकिंग करें, इससे मसल्स में इंसुलिन का इस्तेमाल हो जाएगा। ज़्यादा शुगर और फैट खाने पीने की चीज़ों से परहेज करें और लगातार अपना चेकअप डॉक्टर से करवाते रहें। आज के लिए मेरे साथ बस इतना ही। देखते रहिए News World India.